नमस्कार, आज जो सॉफ्टवेयर मैं आपको बताने वाला हूँ उसकी तारीफ़ के लिए मेरे पास शब्द नहीं है। इसका इस्तेमाल कंप्यूटर रिपेयर करने वाले लोग करते हैं, कंप्यूटर को हैक करने वाले लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, यानी कि कुल मिला के कहूँ तो जो लेजेंड लोग हैं वो इसका इस्तेमाल करते रहते हैं। ये एक सीक्रेट टूल की तरीके से है, इसीलिए आपने इसके बारे में शायद ही सुना हो, जो कि मैं आपको बताने ही वाला हूँ। इस टूल का इस्तेमाल करके आप किसी डेड कंप्यूटर का, यानी कि जिस कंप्यूटर की विंडोज़ वगैरह करप्ट हो गई हो या विंडोज़ में और भी किसी तरह की कोई समस्या हो, तो उसको आप रिपेयर कर सकते हैं। और इसका इस्तेमाल करके आप कंप्यूटर का बैकअप भी ले सकते हैं। मतलब अगर किसी कंप्यूटर की विंडोज़ करप्ट हो जाती है, वो ढंग से ऑन नहीं हो पा रहा है, तो उस केस में आप जाके उस कंप्यूटर के पीछे से उसके डाटा का बैकअप ले सकते हैं। इसके अलावा किसी कंप्यूटर की Data Recovery भी कर सकते हैं। मतलब कोई डाटा वगैरह डिलीट हो गया हो, आप चाहते हैं कि वो वापस आ जाए, तो उसे वापस भी लाया जा सकता है। और इसकी मदद से आप किसी कंप्यूटर का पासवर्ड भी रीसेट कर सकते हैं। मतलब जैसे कि आप अपने कंप्यूटर का पासवर्ड भूल जाते हैं तो ये टूल आपकी सहायता करेगा वो पासवर्ड को रीसेट करवाने में। और इस टूल की सहायता से आप किसी कंप्यूटर का क्लोन भी बना सकते हैं। मतलब जैसे कि आज के समय में तो आपको मालूम ही होगा, कंप्यूटर के अंदर जो भी कुछ होता है वो उसकी हार्ड ड्राइव में होता है। तो आप ये चाहते हैं कि आपके पास जो कंप्यूटर है उस कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव में जो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है, जो भी डाटा वगैरह रखा हुआ है, मतलब उसकी हार्ड ड्राइव की एक हमशक्ल कॉपी आपके पास दूसरी हार्ड ड्राइव में आ जाए, तो वो काम भी आप कर सकते हैं। फिर बाद को आप उस हार्ड ड्राइव को किसी दूसरे कंप्यूटर में लगा के उसकी तसल्ली से छानबीन भी कर सकते हैं। इसको फोरेंसिक जांच के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और भी तमाम सारी चीज़ें हैं, तो चलिए फिर वो आपको आगे ही बता दूंगा। इसी तरह के कंटेंट में इंटरेस्टेड है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अब ये सॉफ्टवेयर काम कैसे करता है ये महत्वपूर्ण है, ये आपको मालूम होना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले हम इस सॉफ्टवेयर को इसकी official website से डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद इसकी ISO फाइल को हमें पेन ड्राइव के अंदर बूट करवाना है, जिसके लिए हम रूफस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करेंगे। और बूट करवाते समय एमबीआर और जीपीटी होता है, तो इसकी मैचिंग करवा लीजिएगा। गड़बड़ होने पे पेन ड्राइव फिर बाद में काम नहीं करती है। और ध्यान दें, ये सब काम करने से पहले अगर आपके कंप्यूटर में एंटीवायरस वगैरह डला हुआ है तो उसको ऑफ कर लीजिएगा। फिर जब आपकी बूटेबल पेन ड्राइव बन के तैयार हो जाएगी, वही है आपका मेन हथियार। आप जिस कंप्यूटर को टारगेट करना चाहते हैं उसमें आपको ये बूट करवा के इस्तेमाल करना है। और पेन ड्राइव को किसी कंप्यूटर में बूट कैसे करवाते हैं उसके लिए मैंने स्पेशल वीडियो बना रखा है, सो चाहे तो आप वो भी देख सकते हैं। तो जैसे ही आपकी ये पेन ड्राइव टारगेट कंप्यूटर में बूट हो जाएगी, आपको कुछ ऐसा लगेगा कि भैया Windows 10 चल पड़ी हो। पेन ड्राइव बूट होते ही आपको ऐसा लगेगा कि भैया कंप्यूटर में विंडोज़ दोबारा चालू हो गई है, लेकिन नहीं, ये आपके कंप्यूटर की विंडोज़ नहीं, पेन ड्राइव की विंडोज़ है। इसी के अंदर तमाम सारे वो टूल हैं जिनके बारे में मैं अब आपको आगे बताने वाला हूँ। अब चलिए फटाफट मैं इसका आपको एक रिव्यू दे देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे डेस्कटॉप पे आपको ये स्क्रीनशॉट लेने का जो सॉफ्टवेयर है वो दिख जाएगा। इसकी मदद से आप किसी का स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हैं। और यहाँ पे आपको नोटपैड भी डला हुआ मिल जाएगा। ये प्रोग्रामर लोगों का काफ़ी मनपसंद है, हैकर लोग भी इस नोटपैड को काफ़ी पसंद कर सकते हैं। इसमें आप कुछ भी लिख विख सकते हैं। बाकी ये विंडोज़ का डिफ़ॉल्ट नोटपैड ये भी आपको मिल जाएगा। अगर आप इंटरनेट वगैरह चलाते हैं किसी डेड कंप्यूटर में तो यहाँ पर नेट कनेक्शन की भी व्यवस्था है, आप चाहें तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन लोगों ने फायरफॉक्स और क्रोम ब्राउज़र दोनों ही दिया हुआ है। कमांड प्रोमोट है आपका, ये run as administrator mode में ही ओपन होता है, तो ये रिपेयरिंग के लिए भी काम आता है। अब चलिए मैं यहाँ पे इसके जो मेन चीज़ें हैं जिनके बारे में मैंने बात करी थी उनके बारे में अब आपको बताना शुरू करता हूँ। सबसे पहले तो ये है रजिस्ट्री एडिटर। इसका इस्तेमाल करके कंप्यूटर को रिपेयर भी किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है इसके लिए ऊपर मैं डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। अभी आ जाइए ऑल प्रोग्राम में। मेरे को पता है आप उसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं जिसके बारे में मैंने आपको शुरू में बताया है। तो यहाँ पे जो एसेसरीज का फोल्डर है इसमें तो कुछ खास नहीं है। तो यहाँ पे आपको कैलकुलेटर मिल जाता है, आप कुछ कैलकुलेशन वगैरह कर सकते हैं। चलिए मैं डिटेल में सबको एक एक चीज़ को ही बता ही देता हूँ। ये डिस्क मैनेजमेंट है जिसकी मदद से आप किसी कंप्यूटर की डिस्क वगैरह की छेड़खानी कर सकते हैं, फॉर्मेट कर सकते हैं या उसके दो चार हिस्से और भी बना सकते हैं। अब फिर से ऑल प्रोग्राम में आ गए। एसेसरीज में पेंट वगैरह है, ये भी आपको मालूम ही होगा। एडमिनिस्ट्रेटिव टूल है, इसमें आपको कंप्यूटर मैनेजमेंट मिल जाता है जो कि मैंने आपको ये दिखाई दिया। डिवाइस मैनेजर है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं किसी कंप्यूटर में कितने ड्राइवर इंस्टॉल है और क्या दिक्कत वगैरह है, तो सब काम के लिए यहाँ पे ये काम आता है। फिर से एडमिनिस्ट्रेटिव टूल में आ गए, सर्विस है, इसका इस्तेमाल भी विंडोज़ रिपेयर करने के लिए किया जाता है। और अब आ जाते हैं B C D M B R tool पे। ये काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ है। यहाँ पे सबसे ऊपर वाला टूल है, इसका इस्तेमाल किसी करप्ट विंडोज़ को रिपेयर करने के लिए किया जा सकता है। और ये है ई जी बी सी डी, जिसके बारे में मैंने आपको शायद पहले भी अपनी वीडियो में बताया हुआ है। आप अगर हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं तो आपको मालूम ही होगा। इसका इस्तेमाल करके हम किसी कंप्यूटर की बूट की जो सेटिंग वगैरह है उनको चेंज कर सकते हैं। ज़्यादातर कंप्यूटर जो करप्ट होते हैं उसमें गड़बड़ी इसीलिए होती है कि वो बूट की सेटिंग वगैरह गड़बड़ा जाती है। तो अब यहाँ पे फिर से एक बार इसमें आ जाते हैं जिसके बारे में मैंने आपको बता ही दिया है। अब यहाँ पे ये हार्ड डिस्क के टूल है। यहाँ पे देखिए वही चीज़ है जिसके बारे में मैंने आपको बताया था। यहाँ पे Data Recovery का फोल्डर दिया हुआ है। ये जो इतने सारे टूल देख रहे हैं ये सब हार्ड डिस्क रिकवरी के लिए हैं। आप चाहे तो अपना डिलीट हुआ डाटा इन टूल का इस्तेमाल करके डिलीट सही कर सकते हैं। और ये जितने भी टूल हैं इनको कोई फ्री व्री का ऐसा गहरा नत्थू गहरा टूल मत समझ लीजिएगा। ये सब अगर आप खरीदने जाओ तो कोई चार हज़ार का, कोई दस हज़ार का, कोई दो हज़ार का मिलता है। तो इन लोगों ने यहाँ पे ये सब फ्री में आपको उपलब्ध करवा रखे हैं। अब इनका इस्तेमाल कैसे करना है उसके लिए मैं आपको एक स्पेशल वीडियो बना के बता दूंगा। अब ये डिफ्रैग का फोल्डर है जिसका इस्तेमाल करके आप किसी हार्ड डिस्क की स्पीड बढ़ा सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे और भी चीज़ है, जैसे कि फिर से मैं वापस अपनी जगह पे आता हूँ। यहाँ पे एक डायग्नोस्टिक का फोल्डर है, इसका इस्तेमाल करके आप किसी हार्ड डिस्क को स्कैन कर सकते हैं। स्कैन करने से ये पता चल जाएगा कि वो हार्ड डिस्क कहाँ कहाँ पे ख़राब है और हार्ड डिस्क को कैसे रिपेयर किया जा सकता है। इसके लिए भी मैंने स्पेशल वीडियो बना रखा है। तो ये जब जितने भी टूल हैं ये सब हार्ड डिस्क को रिपेयर करने के लिए ही है लगभग। आप चाहें तो मेरा डिटेल वाला वीडियो भी देख सकते हैं। और यहाँ पे इन तरह तरह के टूल का इस्तेमाल कैसे करना है उसके लिए मैं आपको एक डिटेल वीडियो में बताऊँगा। उसके बाद यहाँ पे एक इमेजिंग का फोल्डर दिख रहा है आपको।
इमेजिंग में यहाँ पे वो सब टूल दे रखे हैं जिनका इस्तेमाल करके आप किसी कंप्यूटर का क्लोन बना सकते हैं, जिसके बारे में मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है। इसमें से एक ये मैक्रियम रिफ्लेक्ट वाला टूल है, इसके बारे में मैंने डिटेल में वीडियो पहले से ही बना रखे हैं, आप चाहें तो उनको भी चेक कर सकते हैं। अभी हम वापस से अपने वहीं पे आ गए। अब पार्टीशन टूल है, यहाँ पे आपको पार्टीशन टूल के लिए कुछ काफ़ी अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे। इनका इस्तेमाल करके आप जैसे कि किसी कंप्यूटर में पाँच सौ जी बी की हार्ड डिस्क लगी हुई है और उसके तीन टुकड़े हैं या दो टुकड़े हैं, तो और टुकड़े भी बना सकते हैं या किसी टुकड़े को डिलीट कर सकते हैं, तो ये भी काफ़ी काम आने वाले हैं। तो इसमें भी और भी बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे आपको। उसके अलावा यहाँ पे मैं एक सिक्योरिटी का फोल्डर दे रखा है, इसमें आ जाता हूँ। सिक्योरिटी में ये इरेजर करके ऑप्शन टूल दे रखा है, इसका इस्तेमाल करके आप किसी ख़राब पेन ड्राइव को रिपेयर भी कर सकते हैं। जैसे कि कुछ पेन ड्राइव गड़बड़ नहीं हो जाती, कंप्यूटर में अजीब अजीब हरकत होने लगती है, तो वो सब काम कर सकते हैं। और ये नेटवर्क का फोल्डर है, आप इंटरनेट वगैरह पे कुछ अपना काम करना चाहते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे टूल इन लोगों ने पहले ही दे रखे हैं। अदर टूल है, इसमें आपको वीएलसी वगैरह मिल जाएगा, कुछ मनोरंजन वगैरह करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। आप कुछ एक्सेल फाइल वगैरह ओपन करना चाहते हैं, ऑफिस टाइप का कुछ काम वगैरह देखना चाहते हैं तो उसके लिए ऑफिस वाले टूल भी दे रखे हैं। और भी तमाम सारी चीज़ें हैं। अब वो मैं रिकवरी वाले में आ जाता हूँ। रिकवरी के लिए इन लोगों ने टूल दे रखा है, रिमूवेबल ड्राइव टूल। इसमें आपको ये एक खास टूल मिल जाएगा, जैसे कि आप कोई आईएसओ फाइल है जो अभी हमने डाउनलोड करी थी, उसको आप किसी सीडी में या डीवीडी में बूट करवाना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं रुफू से, जिसके बारे में मैंने आपको बताया ही है। और ये सिक्योरिटी वाला फोल्डर काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसको देखिए, यहाँ पे एक एंटीवायरस का फोल्डर है। अब ये जितने भी आपको यहाँ पे एंटीवायरस दे रखे हैं, ये भी पैसे वाले एंटीवायरस हैं, आपको यहाँ पे फ्री में दे रखे हैं, कोई ऐसा वैसा एंटीवायरस नहीं है। इसका इस्तेमाल आप उस काम में ले सकते हैं, जैसे कि आपको शक है कि फलाना कंप्यूटर में कुछ वायरस वगैरह है, उसको रिपेयर करना है, तो वो सब कुछ आप यहाँ पे स्कैन वगैरह करके सही कर सकते हैं। और नीचे देखते हैं ज़रा क्या है, यहाँ पे की फाइंडर है। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण सॉफ्टवेयर है, जैसे कि इसका इस्तेमाल किसी सॉफ्टवेयर को क्रैक करने के लिए किया जा सकता है। मतलब आपके पास कोई सॉफ्टवेयर है, वो आपसे लाइसेंस की वगैरह मांग रहा है, कहता है कि आप इसे ख़रीदो या इसमें की वगैरह डालो, तो इसका इस्तेमाल करके आप उस सॉफ्टवेयर में क्या, यानी कि फलाना ढिमकाना, आप आगे समझ ही गए होंगे, वो काम कर सकते हैं। यहाँ पे आपका ये पासवर्ड वाला मेन फोल्डर है, जिसके बारे में आप बड़ी देर से इंतज़ार कर रहे होंगे शायद। इन ये यहाँ पे जितने भी टूल दे रखे हैं, इनका इस्तेमाल करके विंडोज़ के पासवर्ड को रीसेट किया जा सकता है। और ये स्टार्टअप का फोल्डर है जो कि इन लोगों ने खाली दे रखा है। सिस्टम टूल है, यहाँ पे कुछ और भी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, इनके बारे में मैं डिटेल में आपको बता ही दूंगा। और ये विंडोज़ रिकवरी है, इसका इस्तेमाल करके विंडोज़ को रिपेयर भी किया जा सकता है। तो एक से एक महत्वपूर्ण टूल थे जिनके बारे में मैंने आपको बताया है। बाकी काफ़ी अच्छी चीज़ है ये, और आप चाहें तो सीधे सीधे भी किसी कंप्यूटर का डाटा बैकअप वगैरह ले सकते हैं, जैसे कि नॉर्मल लाइफ में कॉपी पेस्ट का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सब जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आपको बताई है, इनके ऊपर मैं आपको डिटेल में वीडियो दूंगा। और लाइक सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लीजिएगा, कोई विचार वगैरह हो तो वो भी बता सकते हैं। चलते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।